नमस्कार, चार का चक्रव्यूह में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पूजा। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, कौन किसके चक्रव्यूह में फंसा, इस शो में आपको विस्तार से बताएंगे। चक्रव्यूह में आज सबसे पहले बात Uddhav Thackeray को लगे दो बड़े झटकों की करेंगे। बात राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति चुनाव में दो नाव में सवार होने की कोशिश में लगे Uddhav Thackeray की करेंगे, क्योंकि उद्धव की चालाकी की वजह से शिवसेना टुकड़े टुकड़े हो गए हैं। फिर बात करेंगे सीबीआई के चक्रव्यूह में फंसे आप विधायक Amanatullah Khan की, जिसके खिलाफ दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना एक्शन मोड में आ गए हैं और एक ऐसे केस में जांच शुरू करवाई है जिससे Amanatullah Khan सीधे जेल जाएंगे। चक्रव्यूह की तीसरी खबर में बात करेंगे Bihar पुलिस के चक्रव्यूह में फंसे PFI की, जिस पर हंटर चला और जिहादी जांच में खदेड़े गए तो पूरा का पूरा संगठन Bihar की सड़कों पर उतर आया, जमकर छाती पीटी और PFI के झंडे लहराकर गिरफ्तारी को साजिश बताया। चौथी और आखिरी खबर में बात करेंगे Singapore ट्रिप के चक्रकाल में फंसे kejriwal की, जो बार-बार छाती पीट रहे हैं कि उन्हें Singapore जाना है, लेकिन किसी रीजन की वजह से मोदी सरकार उन्हें जाने की परमिशन नहीं दे रही, जिससे दिल्ली में एक नया युद्ध छिड़ चुका है। चलिए शुरुआत करते हैं चक्रव्यूह की, और सबसे पहले बात शिंदे के चक्रव्यूह में फंसे Uddhav Thackeray की करेंगे, जिन्हें हर रोज बड़े-बड़े झटके लग रहे हैं। इस बार तो Uddhav Thackeray को 14 सांसदों ने झटका दे दिया है और शिंदे का हाथ थाम लिया है, जिससे Uddhav Thackeray सिर पकड़कर बैठ गए हैं, क्योंकि दूसरी तरफ उनके करीबी नेता रामदास कदम ने भी शिवसेना से इस्तीफा देकर उनके होश उड़ा दिए हैं। उससे भी ज्यादा झटका तो तब लगा जब रामदास कदम ने मीडिया के सामने उद्धव के काले चिट्ठे खोले, जिन्हें जानकर हर कोई दंग रह गया। रामदास कदम ने कहा कि पार्टी में रहते हुए उनकी जमकर आलोचना की गई, मीडिया के सामने बोलने से रोका गया। उद्धव की शिवसेना ने उनके साथ-साथ उनके बेटे को भी अपमानित किया, जिसका नतीजा अब Uddhav Thackeray को झेलना पड़ा है। और मौका देखते ही रामदास कदम और उनके बेटे विधायक योगेश कदम ने भी शिंदे गुट का रुख कर लिया, जिससे Uddhav Thackeray मझधार में फंस गए हैं और शिवसेना भी उनके हाथ से निकलती दिखाई दे रही है। नेताओं के जाने से Uddhav Thackeray को समझ नहीं आ रहा कि क्या करे। ये झटका वैसे तो Uddhav Thackeray को एक साथ दो नाव में सवार होने पर लगा है, क्योंकि एक तरफ तो वो एनडीए की राष्ट्रपति उम्मीदवार draupadi murmur के समर्थन में है, तो वहीं दूसरी तरफ उन्होंने ऐलान कर दिया है कि वो उपराष्ट्रपति चुनाव में विपक्ष के उम्मीदवार को समर्थन करेंगे। बस उद्धव की यही चालाकी उन्हें ले डूबी।
पहले ही उनके सांसदों ने चेतावनी दी थी कि अगर वो राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति चुनाव में विपक्ष के साथ जाएंगे तो वो सांसदों से हाथ धो बैठेंगे। आखिर में यही हुआ। 14 सांसदों ने उद्धव की चंद मिनटों में हेकड़ी निकाल दी और अब आखिर में ये 14 सांसद भी शिंदे गुट में शामिल हो गए, जिससे अमित शाह का एक तगड़ा प्लान सक्सेस हो गया। वो ये कि उद्धव ने एनडीए उम्मीदवार को भी समर्थन कर दिया और सांसद भी उनके नहीं रहे। तो एक तरफ Uddhav Thackeray बर्बाद हो गए तो वहीं दूसरी तरफ केजरीवाल के चहेते विधायक Amanatullah Khan सीबीआई के चक्रव्यूह में फंस गए हैं। Amanatullah Khan पर एक्शन लेने के लिए उपराज्यपाल वीके सक्सेना का हंटर चला है और वो जल्द ही सलाखों के पीछे जा सकते हैं, क्योंकि सत्येंद्र जैन के बाद अब Amanatullah Khan का भ्रष्टाचार सबके सामने आ गया। दरअसल आम आदमी पार्टी के विधायक Amanatullah Khan के खिलाफ दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना ने सीबीआई जांच के आदेश दे दिए हैं। ये जांच साल 2016 में दिल्ली waqf बोर्ड में हुई नियुक्तियों की धांधली और सरकार खजाने को नुकसान पहुंचाने को लेकर है। Amanatullah Khan के साथ waqf बोर्ड के तत्कालीन मुख्य कार्यकारी अधिकारी महबूब आलम के खिलाफ भी सीबीआई को केस दर्ज करने की अनुमति दी गई है। आरोप है कि Amanatullah Khan और महबूब आलम ने अपने पदों का दुरुपयोग करके waqf बोर्ड में अपने जानने वालों की नियुक्ति की, क्योंकि जिस वक्त ये धांधली हुई उस वक्त Amanatullah Khan Delhi Waqf बोर्ड के अध्यक्ष थे। इसके साथ ही महबूब आलम बोर्ड के मुख्य कार्यकारी अधिकारी थे। इस दौरान दोनों ने मिलकर जमकर सरकारी सिस्टम में घुन लगाया और अपनी जेब भरी, जिसका अब सीबीआई हिसाब करेगी। बता दें कि इस मामले में केजरीवाल सरकार के राजस्व विभाग के एसडीएम ने नवंबर 2016 में waqf बोर्ड के तत्कालीन अध्यक्ष के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई थी। उन्होंने कहा था कि इन लोगों ने waqf बोर्ड में स्वीकृत और गैर स्वीकृत पदों पर मनमाने ढंग से नियुक्तियां करवाई। इसके बाद सीबीआई जांच में भी ये सामने आया कि जानबूझकर नियमों की अनदेखी की गई और हजारों योग्य लोगों को नजरअंदाज करके भर्ती प्रक्रिया में मनमाने ढंग से अपने लोगों को waqf बोर्ड में शामिल किया गया। इससे सरकारी खजाने को भारी नुकसान पहुंचा, जिससे उनके खिलाफ भ्रष्टाचार का मामला दर्ज किया गया। इसके साथ ही केजरीवाल की ईमानदारी के ढोंग की पोल भी खुल गई। जांच से यह भी सामने आया कि अगर भर्ती की प्रक्रिया को पारदर्शी और निष्पक्ष किया जाता तो योग्य लोग नौकरी पाते, लेकिन केजरीवाल के विधायक Amanatullah Khan और waqf बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष आलम ने अन्य लोगों को समानता और अवसर के अधिकार से दूर रखा और उन्हीं की नियुक्तियां की गई। अब केजरीवाल के चहेते Amanatullah Khan पर गिरफ्तारी की तलवार लटक गई है, क्योंकि सीबीआई की राजनिवास को भेजी गई फाइल में Amanatullah Khan और महबूब आलम के दोषी ठहराने के लिए पर्याप्त सबूत है, जिससे केजरीवाल की धड़कनें भी काफी बढ़ गई है, क्योंकि उनके और उनकी गैंग के नेताओं की एक एक करके पोल खुल रही है। आज जिस आम आदमी पार्टी के भ्रष्टाचार सामने आ रहे हैं, ये वही आम आदमी पार्टी है जिसके मुखिया केजरीवाल ढोल पीट पीट कर ये कहते थे कि उनकी पार्टी ईमानदार है, उनके नेता ईमानदार है। आज सत्येंद्र जैन के बाद सामने आया Amanatullah Khan का खेल बता रहा है कि ये महाभ्रष्ट पार्टी है। एक तरफ दिल्ली सरकार घिर गई है तो वहीं दूसरी तरफ Bihar में PFI छाती पीट रही है। क्यों? क्योंकि अब वो एनआईए के चक्रव्यूह में बुरे तरीके से फंस गई है, बैन होने की कगार पर है। इसलिए ये जिहादी संगठन सड़कों पर उतरकर आतंकियों का खुला सपोर्ट कर रहे हैं। दरअसल पटना का सच सामने आने के बाद अब पुलिस ने ताबड़तोड़ तरीके से छापेमारी भी शुरू कर दी है और PFI से जुड़े कई ऐसे लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है जिन पर आतंक की पाठशाला चलाने के साथ-साथ नौजवानों को गुमराह करने का भी शक है। पुलिस और जांच एजेंसियों को अब तक की तफ्तीश में जो कुछ भी हाथ लगा है वो भी कम चौंकाने वाला नहीं है, क्योंकि इन आतंकियों के पास से PFI, एसडीपीआई के झंडे, कुछ खुफिया दस्तावेज बरामद हुए हैं। अब पकड़े जा रहे संदिग्ध आतंकियों की पूरी कुंडली खंगाली जा रही है, इनके आर्थिक कनेक्शन खंगाले जा रहे हैं। संदिग्ध आतंकियों का नेटवर्क खंगालने के लिए अन्य राज्यों की एटीएस की मदद भी ली जाएगी। इस बीच Bihar के Darbhanga में पुलिस एक्शन पर PFI ने विरोध जताते हुए प्रदर्शन किया और इस दौरान PFI के झंडे लहराए गए। खुलेआम सड़कों पर जिहादी संगठन के लोगों ने छाती पीटी और तो और पुलिस की इस कार्रवाई को फंसाने की साजिश तक करार दे दिया। PFI के प्रदेश अध्यक्ष महबूब आलम ने आरोप लगाया कि अतहर परवेज और मोहम्मद जलाउद्दीन PFI के सदस्य नहीं है, बल्कि दोनों एसडीपीआई के सदस्य है। अब इन जनाब से कोई पूछे कि एसडीपीआई PFI का ही संगठन है और ये जिहादी संगठन देश को बर्बाद करने, पीएम मोदी के साथ-साथ हिंदुओं के खिलाफ प्लानिंग करने में जुटा है। अब जिहादी संगठन के आका बिलबिलाते हुए कह रहे हैं कि इन आतंकियों का पाठशाला में PFI का कोई हाथ नहीं है। हाथ नहीं तो हर जगह होने वाले दंगों में कैसे PFI की जुड़ी खुफिया चीजें मिल जाती हैं, कैसे इन आतंकियों की बैंक डिटेल बताती है कि PFI इनका आका है, क्योंकि इनके घरों में PFI के झंडे लहराए जाते हैं, क्योंकि आतंकियों के साथ प्लानिंग में PFI के लोग शामिल होते हैं। अब जब पुलिस का डंडा पड़ रहा है तो इन्हें साजिश याद आ रही है। ऐसे में अब जोरों शोरों से इसे बैन करने की मांग उठ रही है। जल्द ही PFI पर मोदी का हंटर चलने वाला है, क्योंकि इसकी देश विरोधी करतूतें लगातार बढ़ती जा रही हैं।
अब आखिरी खबर में बात करेंगे मोदी और उपराज्यपाल के सिंगापुर चक्रकाल में फंसे केजरीवाल की। दरअसल दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की सिंगापुर यात्रा का विवाद संसद तक पहुंच गया है। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने नोटिस देते हुए इस पर सरकार से जवाब की मांग की है। केजरीवाल को अगस्त में सिंगापुर में होने वाले World Cities Summit में हिस्सा लेने जाना है, लेकिन उनकी फाइल सरकार पास नहीं कर रही है। अब क्यों उन्हें मोदी सरकार सिंगापुर जाने से रोक रही है, इस पर चर्चा करें, लेकिन उससे पहले ये बता दें कि संसद में विपक्ष के सभी लोग महंगाई पर चर्चा के लिए माहौल बना रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ केजरीवाल की पार्टी सिंगापुर जाने की परमिशन नहीं देने पर बौखला रही है। ऐसा क्या है सिंगापुर में जहां जाना केजरीवाल के लिए इतना जरूरी हो गया कि वो अपने जनहित के मुद्दे भूल गए और सिंगापुर जाने की जी तोड़ कोशिश में लगे हैं। दरअसल सिंगापुर में केजरीवाल दिल्ली के फ्री मॉडल को दर्शाना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं कि कैसे सिस्टम को घुन लगाकर वो लोगों को पागल बना रहे हैं और मोदी सरकार को घेरने के लिए उन्हें एक नया मौका मिलेगा, क्योंकि केजरीवाल का अब यही काम रह गया है। कहीं भी जाते हैं अपने फ्री मॉडल को चमकाने में लग जाते हैं, यही काम ये सिंगापुर में करने की कोशिश में लगे हैं। कहा जा रहा है कि ये वहां जाकर कोई खुफिया डील भी कर सकते हैं, इसलिए केजरीवाल बार-बार सिंगापुर जाने के लिए बेचैन हो रहे हैं, लेकिन केंद्र सरकार उनकी फाइल को मंजूरी नहीं दे रही है, इसलिए केजरीवाल मोदी सरकार को कोसने के लिए उतर आए हैं। तो आज चक्रव्यूह में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कल फिर कौन किसके चक्रव्यूह में फंसेगा नए मुद्दे के साथ पेश होंगे और दिखाएंगे कई और सनसनीखेज खुलासे। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।